आंखें खोल सकती है पीली सरसों, जबरदस्त शक्तिशाली चीज पीली सरसों, yellow mustard. मेरे YouTube channel vastu simplified में एक बार फिर आपका स्वागत है। नमस्कार, जय जिनेंद्र। मैं ummed dugar jain, वास्तुशास्त्री। आप इस वीडियो में जानेंगे कि घर में पाया जाने वाला एक सस्ता सा पदार्थ जो प्राय हर घर में मिलता है, जिसको कहते हैं पीली सरसों। पीली सरसों, yellow mustard को घर में कितने रूप से लाभ दे सकते हैं इसके उपयोग करके, इसको आज हम विस्तृत रूप से जानेंगे। घर वास्तु में बहुत मुश्किलों से बच, बचा सकती है ये पीली सरसों। कितनी ही मुश्किलों से आपको पार लगा सकती है पीली सरसों। कैसे करें इसका उपयोग? तंत्र शास्त्र और Vastu Shastra में पीली सरसों का बड़ा महत्व है। प्राचीन परंपराओं में हवन अनुष्ठान में भी पीली सरसों का उपयोग होता था। यानी पीली सरसों के अनेक रहस्यमय उपयोग हैं। इसको मैं आपको पॉइंट वाइज यानी बिंदुवार समझाने का प्रयास करूंगा, ताकि घर में पाया जाने वाला ये बहुत सस्ता सा पदार्थ यानी पीली सरसों हमको कितने रूपों में फायदा दे सकती है, आइए जानते हैं। किसी के घर में किसी को लगता हो कि भूत प्रेत टोना टोटका इस प्रकार की नकारात्मक शक्तियां यानी नेगेटिव पावर्स घर कर गई है, तो पीली सरसों को थोड़ा सा कपूर में मिलाकर पूरे घर में उसको जलाना चाहिए, जिससे नकारात्मक शक्तियां समाप्त हो जाती है। नए घर में अगर आप प्रवेश कर रहे हैं तो सबसे पहले प्रवेश से दो तीन दिन पहले घर में पीली सरसों छिड़कना शुरू कर दें, जिससे घर में बुरी शक्तियां, नजर, दृष्टि दोष आदि किसी भी प्रकार की नकारात्मक शक्ति प्रवेश नहीं करे। घर में सुख शांति समृद्धि बनी रहे, इसके लिए कांच के एक छोटे से बोल में, प्याले में थोड़ी सी पीली सरसों भरकर संडे को, रविवार को नॉर्थ ईस्ट कॉर्नर में यानी ईशान दिशा में रख दें। सरसों को, सरसों आपने बहुत देखी होगी, ये, ये पीली सरसों, सरसों को घर में जलाने से ऐसा कहा गया, ऐसी मान्यता है कि करा कराया और जादू टोना सब दूर हो जाता है। घर में आपसी तनाव, आपसी वैमनस्य दूर करने में पीली सरसों बहुत फायदेमंद रहती है। इच्छा पूर्ति, मनोकामना पूर्ति के लिए पीली सरसों को कपड़े में बांधकर, यानी पीले कपड़े में बांधकर संडे को, रविवार को पूजा स्थान में रख दें, आपको निश्चित फायदा मिलेगा। ऐसी भी मान्यता है कि पीली सरसों को पीले कपड़े में बांधकर अगर मेन एंट्री जो आपकी है, मेन गेट, उस पे लगाने से किसी भी प्रकार का पितृदोष आदि समस्याएं दूर होती है। पीली सरसों को उपले पर रखकर जलाने से फैक्ट्री में, दुकान में व्यापार वृद्धि और रुका हुआ व्यापार चलने लगता है। उसको पूरी फैक्ट्री में घुमाना चाहिए। किसी को शत्रु पीड़ा हो, दुश्मनों का भय हो, तो उसे दूर करने हेतु भी घर या फैक्ट्री की ईस्ट दिशा में, यानी पूर्व में पीली सरसों कपूर के साथ जलाने से फायदा मिलता है। कभी-कभी किसी व्यक्ति को ऊपरी बाधा हो जाती है तो भी ऐसा कहा गया है कि उस व्यक्ति के ऊपर से सरसों, मुट्ठी भर के सरसों सात बार उल्टा, ऐसे उल्टा घुमाकर चौराहे पर फेंकने से व्यक्ति को आराम मिलता है। ऐसा कम से कम सात बार को करना चाहिए, सात बार, सात बार को करना चाहिए। परिवार की सेफ्टी, सुरक्षा हेतु भी पीली सरसों घर में रखना पूर्व या उत्तर दिशा में, ईस्ट या नॉर्थ दिशा में बहुत ही महत्वपूर्ण माना गया है। नवग्रहों में किसी भी ग्रह की बाधा हो, यानी ग्रह से उत्पन्न कोई समस्याएं हो, तो पीली सरसों छिड़क कर दूर की जा सकती है। फैक्ट्रियों में यथा स्थान दिशा के अनुसार पीली सरसों छिड़कने से मशीनों की दिक्कतें दूर होती है। बार बार मशीनें टूट जाती है, खराब हो जाती है, चलती नहीं है, तो ये दिक्कतें दूर होती है। चांदी की एक छोटी सी डिबिया में पूजा घर में थोड़ी सी पीली सरसों रखने से बहुत फायदा मिल सकता है। यानी सप्ताह में कम से कम एक दिन, यानी रविवार को, संडे को तो छत पर या घर में या फैक्ट्री में पीली सरसों का छिड़काव करें, जिससे नकारात्मक ऊर्जा, नेगेटिव एनर्जी समाप्त होकर पॉजिटिव एनर्जी का निर्माण होता है।
मुख्य गेट पर यानी मेन गेट पर जो मुख्य दरवाजा है, चाहे फ्लैट हो चाहे कोठी हो, पीली सरसों हर संडे को छिड़कना नकारात्मक शक्तियों को दूर रखने में बहुत लाभ दे सकता है। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। हाँ, मेरे YouTube channel vastu simplified को अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसको सब्सक्राइब करें ताकि नए नए वीडियो आपको मिलते रहें। और अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो शेयर और फॉरवर्ड करें, जिससे अधिक से अधिक इससे लाभान्वित हो सकें। मिलते हैं फिर अगले वीडियो में। धन्यवाद।